याकुब की पत्री पहला अध्याय परमेश्वर के और प्रविश मसी के दास याकुब की ओर से उन बारा गोत्रों को जो तितर बितर हुकर रहते हैं नमस्कार पहुँचे हे मेरे भाइयों जब तुम नाना प्रकार की परिक्षाउं में पड़ो तो इसको पूरे आनन की बात समझो यह जान कर कि तुमारे विश्वास के पर के जाने से धीरज उत्पन होता है धीरश को अपना पूरा काम करने दो कि तुम पूरे और सिध हो जाओ और तुम में किसी बात के घटी न रहे यदि तुम में से किसी को बुद्धी के घटी हो तो परमेशर से मांगे जो बिना उलाना दिये सब को उदारता से देता है और उसको दी जाएगी समझे कि मुझे प्रभू से कुछ मिलेगा वह व्यक्ति दूचित्ता है और अपनी सारी बातों में चंचल है तीन भाई अपने उचे पत पर घमन करे और धनवान अपनी नीच दशा पर क्योंकि वह घास के फूल की नाही जाता रहेगा सुर्य उदय होते ही कड़ी धूप पड़ती है और घास को सुखा देती है और उसका फूल जड़ जाता है और उसकी शोभा जाती रहती है उसी प्रकार धनवान भी अपने मार्ट पर चलते चलते धूर में मिल जाएगा धन्या है वह मनुष्य जो परिक्षा में स्थीर रहता है क्योंकि वह खरा निकल कर जीवन का वह मुकुट पाएगा जिसकी प्रतिग्या प्रभु ने अपने प्रेम करने वालों को दिये जब किसी की परिक्षा हो तो वह यह ना कहे कि मेरी परिक्षा परमेश्वर की ओर से होती है क्योंकि न तो बुरी बातों से परमेश्वर की परिक्षा हो सकती है और न वह किसी की परिक्षा आप करता है परंतु प्रत्यक व्यक्ति अपने ही अभिलाशा से खीच कर और फंस कर परिक्षा में पढ़ती है फिर अभी राशा गर्भवती होकर पाप को जनती है और पाप जब बढ़ जाता है तो मृत्यू को उत्पन करता है हे मेरे प्रिय भाईयों धोका नखाओ क्योंकि हर एक अच्छा वर्दान और हर एक उत्तम दान उपर ही से है उसने अपनी इच्छा से हमें सत्य के वचन के द्वारा उत्पन किया ताकि हम उसके स्रुष्टी की कुई वस्तों में से एक प्रकार के प्रथम फल हो हे मेरे प्रिय भाईयों यह बात तुम जानते हो इसलिए हर एक मनुष्य सुनने के लिए तत्पर और बोलने में धीरा और क्रोध में धीमा हो क्योंकि मनुष्य का क्रोध परमेश्वर के धर्म का निर्वा नहीं कर सकता है इसलिए सारी मलिंता और बैर्भाव की बढ़ती को दूर करके उस वचन को नमरता से ग्रहन कर लो जो हिर्दय में बोया गया और जो तुमारे प्रानों का उधार कर सकता है वचन पर चलने वाले बनो और केवल सुनने वाले ही नहीं जो अपने आप को धोका देते हैं जो कोई वचन का सुनने वाला हो और उस पर चलने वाला ना हो तो वो उस मनुश्य के समान है जो अपना स्वाभाविक मुह दर्पन में देखता है इसलिए कि वो अपने आप को देखकर चला जाता है और तुरन भूल जाता है कि मैं कैसा था जो व्यक्ति स्वतंत्रता की सित्व्यवस्ता पर ध्यान करता रहता है वो अपने काम में इसलिए आशिश पाएगा कि सून कर भूलता नहीं पर वैसा ही काम करता है यदि कोई अपने आपको भक समझे और अपने जीप पर लगाम न दे पर अपने हिर्दय को धोका दे तो उस की सुधी ले और अपने आपको संसार से निश्कलंक रखे दूसरा अध्याय हे मेरे भाईयों हमारे महिमा युक्तव प्रविश मसी का विश्वास तुम में पक्षपात के साथ नहों क्योंकि यदि एक पुरुष सोने के छले और सुन्दर वस्त्र पहने वे तुमारी सभा में आए और एक कंगाल भी मेले कुछले कपड़े पहने को आए और तुम उस सुन्दर वस्त्र वाले का मुद देखकर कहो कि तू वहां अच्छी जगा बै और उस कंगाल से कहो कि तू यहां खड़ा रह या मेरे पामों की पीढ़ी के पास बै तो क्या तुमने आपस में भ धनी और उस राज्यके अधिकारी हों जिसकी प्रतिग्यां उसने उनसे की है जो उससे प्रेम रखते हैं पर तुमने उस कंगाल का अपमान किया क्या धनी लोग तुम पर अत्याचार नहीं करते और क्या वे ही तुमें कचरियों में घसिट-घसिट कर नहीं ले जाते क्या वे उस उत्तम नाम की निंदा नहीं करते जिसके तुम कहलाये जाते हो, तो भी यदि तुम पवित्र शास्त्र के इस वचन के नुसार की तू अपने पडोसी से अपने समान प्रेम रख, सचमुष उस राज्चे व्यवस्था को पूरी करते हो, तो अच्छा ही करते हो, यदि सब बातों में दोशी ठैरा, इसलिए कि जिसने यह कहा कि तू व्यभीचार न करना, उसीने यह भी कहा कि तू अध्यान करना, यदि तुने व्यभीचार तो नहीं किया, पर हत्या की, तो भी तू व्यवस्था का उलंगन करने वाला ठैरा, तुम उन लोगों की नाई वचन बोलो और काम भी करो, जिनका न्याय स्वतंत्रता की व्यवस्ता के अनुसार होगा, जिसने दया नहीं की, उसका न्याय बिना दया के होगा, दया न्याय पर जैवंत होती है, हे मेरे भाईयो, यदि कोई कहे कि मुझे विश्वास है, परवद कर्म न करता हो, तो उससे क्या ल और तुम में से कोई उनसे कहे, कुशल से जाओ, तुम गरम रहो और त्रिप्त रहो, पर जो वस्तुए देहे के लिए आवशक है, वह उन्हें न दे, तो क्या लाब, वैसे ही विश्वास भी, यदि कर्म सहीत न हो, तो अपने स्वभा में मरा हुआ है, वरन कोई यह कहता ह तुझे विश्वास है, और मैं कर्म करता हूँ, तु अपना विश्वास मुझे कर्म बिना तो दिखा, और मैं अपना विश्वास अपने कर्मों के द्वारा तुझे दिखाऊंगा तुझे विश्वास है कि एक ही परमेश्वर है, तु अच्छा करता है, दुष्टात्मा भी विश्वास रखते और थरथराते हैं, पर हे निकमे मनुश्य, क्या तु यह भी नईब जानता कि कर्म बिना विश्वास व्यर्थ है, जब हमारे पिता इब्राहिम ने अपने प कामों के साथ मिलकर प्रभाव डाला है, और कर्मों से विश्वास सिद्ध हुआ, और पवित्र शास्त्र का यह वचन पूरा हुआ कि, इब्राहीम ने परमेश्वर की प्रतीती की, और ये उसके लिए धर्म गिना गया, सो तुमने देख लिया, कि मनुश्य केवल विश्वास से ही नहीं, वरन कर्मों से भी धर्मी ठहरता है, वैसे ही, रहा विश्या भी, जब उसने दूतों को अपने घर में उतारा, और दूसरे मार्ग से विदा किया, तो क्या कर्मों से धर्मी न ठहरी, निदान जैसे देह आत्मा बिना मरी हुई है, वैसा ही, विश्वास भी कर्म बिना मरा हुआ है, तीसरा आध्या है, हे मेरे भाईयों, तुमें से बहुत उबदेशक न बने, क्योंकि जानते हो, कि हम उबदेशक और भी दोशी ठहरेंगे, इसलिए कि हम सब बहुत बार चुक जाते हैं, जो को वचन में नई चुकता, वही तो सिद मनुश है, और सारी देह पर भी लगाम लगा सकता है, जब हम अपने वश में करने के लिए घोडों के मूँ में लगाम लगाते हैं, तो हम उनकी सारी देह को भी फेर सकते हैं, देखो जहाज भी यददपी ऐसे बड़े होते हैं, और तो अभी एक छोटी सी पतवार के द्वारा मांजी की इच्छा के नुसार गुमाई जाते हैं, वैसे ही जीब भी एक छोटा सा अंग है और बड़ी बड़ी डिंगे मारती है, देखो थोड़ी सी आग से कितने बड़े वन में आग लग जाती है, जीब भी एक आग है, आग लगा देती है, और नरक कुण की आग से जलती रहती है, क्योंकि हर प्रकार के वन बच्चु, पक्षी और रेगने वाले जन्तु और जल्चर तो मनुष्य जाती के वश में हो सकते हैं, और हो भी गए हैं, पर जीब को मनुष्यों में से कोई वश में नहीं कर सकता, व प्रान नाशक विश से भरी हुई है, इसी से हम प्रभू और पिता की स्तुथी करते हैं, और इसी से मनुष्यों को जो परमेश्व के स्वरूप में उत्पन हुए हैं, स्राब देते हैं, एक ही मुह से धन्यवाद और स्राब दोनों निकलते हैं, हे मेरे भाईयों, ऐसा नह प्रेड में, जैतुन या दा की लता में अंजिर लग सकते हैं, वैसे ही खारे सोते से मीठा पानी नहीं निकल सकता, तुम में ग्यानवान और समझदार कौन हैं, जो ऐसा हो, वो अपने कामों को अच्छे चाल सलन से उस नमरता सहीत प्रगट करे, जो ग्यान से उत्पन होत पर यदि तूम अपने-अपने मन में कड़वी डाह और विरोध रखते हो, तो सत्य की विरोध में घमन न करना और न तो जुट बोलना, या ग्यान वह नहीं जो उपर से उतरता है, बरन सांसारिक और शारिरिक और शैतानी हैं, इसलिए कि जहां डाह और विरोध होता है, और हर प्रकार का दुश्कर्म भी होता है, पर जो ज्यान उपर से आता है, वह पहले तो पवित्र होता है, फिर मिलनसार, कोमल, अमृदुभाव, और दया, और अच्छे पलों से लदा हुआ, और पक्षपाद और कपट रहित होता है, और मिलाप करने वालों के लिए, धार तुम में लड़ाईयां और जगड़े कहां से आ गए, क्या उन सुक विलासों से नहीं, जो तुम्हारे अंगों में लड़ते भीड़ते हैं, तुम हत्या और डहा करते हो, और कुछ प्राप नहीं कर सकते, तुम जगड़ते और लड़ते हो, तुमें इसलिए नहीं मिलता क उड़ा दो, हे व्यभिचार्णियों, क्या तुम नहीं जानती कि संसार से मित्रता करना, परमेश्वर से बैर करना है, जो कोई संसार का मित्र होना चाहता है, वो अपने आपको परमेश्वर का बैरी बनाता है, क्या तुम यह समझते हो, कि पवित्र शास्त्र व्यर्थ कहता ह इस कारण ये लिखा है कि परमेश्वर अभिमानियों से विरोध करता है पर दीनों पर अनुक्रह करता है इसके परमेश्वर के अधिन हो जाओ और शैतान का सामना करो तो वह तुमारे पास से भाग निकलेगा परमेश्वर के निकट आओ तो वह भी तुमारे निकट आएगा हे पापियों अपने हाद शुद करो और हे दुचेते लोगों अपने हिर्दय को पवित्र करो दुखी हो और शोक करो और रो तुम्हारी हसी शोक से और तुम्हारा आनंद उदासी से बदल जाए प्रभु के सामने दीन बनो तो वह तुम्हें शिरोमनी बनाएगा हे भाईयों एक दुसरे की बदनामी न करो जो अपने भाई की बदनामी करता है या भाई पर दोश लगाता है वह व्यवस्था की बदनामी करता है और व्यवस्था पर दोश लगाता है और यदि तु व्यवस्था पर दोश लगाता है तो तु व्यवस्था पर चलने वाला नहीं पर उस पर हाकिम ठहरा व्यवस्था देने वाला और हाकिम तो एक ही है जिसे बचाने और नाश करने की सामर्थ है तू कौन है जो अपने पडूसी पर दोश लगाता है तुम जो कहते हो कि आज या कल हम किसी और नगर में जाकर वहां एक वर्ष बिताएंगे और व्यापार करके लाब उठाएंगे तुम यह नई जानते की कल क्या होगा सुनतो लो तुमारा जीवन है ही क्या तुम तो मानो भाप समान हो जो थोड़ी देर दिखाई देती है फिर लोप हो जाती है इसके विपरित तुमें यह कहना चाहिए की यदि प्रभू चाहे तो हम जीवित रहेंगे और ये या वो काम भी करेंगे पर अब तुम अपनी डिंग पर घमन करते हो ऐसा सब घमन बुरा होता है इसलिए जो कोई भलाई करना जानता है और नहीं करता उसके लिए अब पाप है पांचवा आध्याए हे धनवानों सुन तो लो तुम अपने आने वाले क्लेशों पर चिला कर रो तुमारा धन बिगड गया और तुमारे वस्तरों को कीड़े खा गए तुमारे सोने चांदी में काई लग गई है और वह काई तुम पर गवाई देगी और आग की नाई तुमारा मास खा जाएगी तुमने अंतिम यूग में धन बटो रहा है देखो जिन मजदूरा ने तुमारे खेत काटे उनकी वह मजदूरी जो तुमने धोका दे कर रख ली है चिला रही है और लवने वालों की दोहाई सेनाओ के प्रभु के कानों तक पहुँच गई है तुम प्रित्वी पर भोग विलास में लगे रहे और बड़ा ही सुक भोगा तुमने इस बत के दीन के लिए अपने हिर्दय का पालन पोशन करके मोटा ताजा किया तुमने धर्मी को दोशी ठहरा कर मार डाला वह तुमारा सामना नहीं करता सो हे भाईयों प्रभु के आगमन तक धीरज धरो देखो गुरुहास्त प्रित्वी के बहमुल्य फल की आशा रखता हुआ प्रथम और अंतिम वर्षा होने तक धीरज धरता है तुम भी धीरज धरो और अपने हिर्दय को दिर्ड करो क्योंकि प्रभु का शुभागमन निकट है हे भाईयों एक दुसरे पर दोश न लगाओ ताकि तुम दोशी न ठरो देखो हाकिम द्वार पर खड़ा है हे भाईयों जिन भविश द्वताओं ने प्रभु के नाम से बाते की उन्हें दुक उठाने और धीरज धरने का एक आदर्श समझो देखो हम धीरज धरने वालों को धन्य कहते हैं तुमने अयूब के धीरज के विशय में तो सुनाई है और प्रभु की ओर से जो उसका प्रतिफल हुआ उसे भी जान लिया है जिससे प्रभु की अत्यनत करुना और दया प्रगट होती है पर हे मेरे भायों सबसे श्रेश बात यह है कि शपत न खाना न स्वग की न प्रित्वी की न किसी और वस्तु की पर तुम्हारी बाचित हां की हां और नहीं की नहीं हो और तुम दन के योग्य और नहीं की नहीं हो कि तुम दंड के योग्या न ठहरो यदि तुम्मे कोई दुखी हो तो वह प्रातना करे यदि आननधित हो तो वह स्तूती के भजन गाए यदि तुम्मे कोई रोगी हो तो कलिस्या के प्राचिनों को बुलाए और वे प्रभू के नाम से उस पर तेल मल कर तो उनकी भी शमा हो जाएगी इसलिए तुम आपस में एक दुसरे के सामने अपने अपने पापों को मान लो और एक दुसरे के लिए प्रातना करो जिससे चंगे हो जाओ धर्मी जन की प्रातना के प्रभाव से बहुत कुछ हो सकता है एलिया भी तो हमारे समान दुख सुख भोगी मनुश्य था और उसने गिड़गिड़ा कर प्रातना की की मेह न बरसे और साड़े तीन वर्ष तक घुमी पर मेह नहीं बरसा फिर उसने प्रातना की तो आकाश से वर्षा हुई और घुमी फलवन्त हुई है मेरे भाईयों यदि तुम में कोई सत्य के मांग से भटक जाए और कोई उसको फेर लाए तो वह या जान ले कि जो कोई किसी भटके हुए पापी को फेर लाएगा वह एक प्रान को बृत्यू से बचाएगा और अनेक पापों पर पर्दा डालेगा झालेगा